आपको याद होगा लोकसभा चुनाव से ठीक पहले हिंडनबर्ग का जिन्न कैसे बाहर आया था और देश में कैसी सियासी उथल पुथल की स्क्रिप्ट लिखी गई थी। एक बार फिर से हिंडनबर्ग कुछ ऐसा ही करने जा रहा है। बहुत मुमकिन है कि इस बार भी अदाणी के बहाने पीएम मोदी और बीजेपी पर निशाना साधा जाए। हालांकि हिंडनबर्ग का पिछला धमाका तब बेअसर हुआ जब सुप्रीम कोर्ट से अदाणी को क्लीन चिट मिल गई थी। हिंडनबर्ग की नई रिपोर्ट है, इसमें बड़ा दावा किया गया है। सेबी चीफ पर आरोप लगाए गए हैं। बुच दंपति का अदाणी से जुड़े ऑफशोर एंटिटी में हिस्सा है, ये कहा गया है। अदाणी विवाद में इस्तेमाल ऑफशोर संस्थाओं में हिस्सेदारी का जिक्र है और सेबी ने अदाणी ग्रुप पर सख्ती नहीं की, ये रिपोर्ट कह रही है। विसल ब्लोअर दस्तावेज के आधार पर बड़े खुलासे का दावा है। अदाणी विवाद से सेबी चीफ और उनकी पति का भी कनेक्शन जोड़ा गया है। इस पर सेबी ने क्या कहा, सफाई क्या दी, ये भी समझिए। सेबी ने कहा कि हिंडनबर्ग के आरोपों पर हमारे खिलाफ दस अगस्त दो हज़ार चौबीस की hindenburg report में कई आरोप हैं। हम ये बताना चाहेंगे, हम रिपोर्ट में लगाए गए निराधार आरोपों और आक्षेपों का दृढ़ता से खंडन करते हैं। इनमें कोई भी सच्चाई नहीं है। हमारा जीवन, वित्तीय लेन देन एक खुली किताब की तरह है। हमें किसी वित्तीय दस्तावेजों का खुलासा करने में कोई हिचकिचाहट नहीं है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है। ये भी कहा गया कि hindenburg research, जिसके खिलाफ सेबी ने कार्रवाई की, कारण बताओ नोटिस भी जारी किया है, उसने चरित्र हनन का प्रयास करने का विकल्प चुना है। ये सेबी ने सफाई में कहा, सेबी चीफ ने सफाई दी। इस पूरे मामले पर अदानी ग्रुप का भी बयान सामने आ गया है। अदानी ग्रुप ने क्या कहा, ये समझते हैं। लिखा कि हिंडनबर्ग ने अपने फायदे के लिए रिपोर्ट जारी की, सार्वजनिक रूप से मौजूद जानकारी का गलत इस्तेमाल किया। हिंडनबर्ग के नए सभी आरोपों को खारिज करते हैं। अदानी ग्रुप पर आरोप में निराधार साबित। जनवरी दो हज़ार चौबीस में सुप्रीम कोर्ट में हिंडनबर्ग की रिपोर्ट को खारिज किया गया था, आरोपों को खारिज किया गया था। सियासत भी शुरू हो गई है। आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह ने कहा कि hindenburg report कह रही है कि भारत से हजारों घोटालेबाजों का पैसा अडानी ग्रुप ने मॉरिशस में फर्जी कंपनियों में लगा दिया है।
सेबी की अध्यक्ष माधवी पुरी बुच और उनके पति धवल बुच ने लगभग दस मिलियन डॉलर उन्हीं फर्जी कंपनियों में लगाए हैं, उन्हीं फंड्स में लगाए हैं जिसकी इनको जांच करनी थी। वहीं पर इनका पैसा लगा हुआ है, वहीं पे इनका इन्वेस्टमेंट हुआ हुआ है लगभग दस मिलियन डॉलर। और ये एक विसिल ब्लोअर के माध्यम से इस बात का खुलासा हुआ।
आपको याद होगा दो हज़ार तेईस में जब पहली बार हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी तब संसद में भारी बवाल मचा था। चर्चाओं का बाजार काफी गर्म था। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले हिंडनबर्ग का जिन्न कैसे बाहर आया था और देश में कैसी सियासी उथल-पुथल की स्क्रिप्ट लिखी गई थी, एक बार फिर हिंडनबर्ग कुछ ऐसा ही करने जा रहा है। बहुत मुमकिन है कि इस बार भी अदाणी के बहाने पीएम मोदी और बीजेपी पर निशाना हो। हालांकि हिंडनबर्ग का पिछला धमाका तब बेअसर हो गया था जब सुप्रीम कोर्ट से अदाणी को क्लीन चिट मिली थी।
दूध का दूध पानी का पानी अपने आप हो गया। भारत सरकार ने कोई विशेष जांच की तरफ ध्यान नहीं दिया था। हिंडनबर्ग ने ही एक और रिपोर्ट निकाली जिसमें सेबी चीफ माधवी बुच और उनके पति धवल बुच के सारे कारनामे सबके सामने आ गए। ऑफशोर कंपनीज में उनकी इन्वेस्टमेंट सबके सामने आ गई। ये वो कंपनीज हैं जिसमें अदानी के भाई विनोद अदानी की भी इन्वेस्टमेंट्स हैं। जब सब कुछ सामने है तो सवाल ये उठता है कि माधवी बुच को जब सेबी का चेयरमैन बनाया था, क्या भारत सरकार को ये जानकारी नहीं थी? अगर नहीं थी तो ये बहुत बड़ी विफलता है।
सारे सीक्वेंस जाके देख लीजिएगा, संसद सत्र के दौरान ही आते हैं। और आज बरबस विपक्ष ने जब संसद सत्र का विषय उठाया तो ये और साफ हो गया कि इसका मतलब ये संदेह बहुत गहरा हो जाता है कि सीमा पार से विपक्ष के कुछ ऐसे तार जुड़े हुए हैं कि भारत के हर संसद सत्र के दौरान एक अव्यवस्था का वातावरण उत्पन्न किया जाए। और यह बात हम गंभीरता से कह रहे हैं कि विपक्षी दल भारत में अस्थिरता और अराजकता उत्पन्न करना चाहते हैं।
तो अब चार राज्यों में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं और फिर से हिंडनबर्ग विस्फोट करने की तैयारी में है। एक ट्वीट के जरिए हिंडनबर्ग ने कहा कि बहुत जल्द बहुत बड़ा खुलासा होगा। इसे लेकर भी चर्चा का बाजार गर्म है कि अब हिंडनबर्ग की तरफ से क्या खुलासा किया जाना है, क्योंकि जो पिछला कथित खुलासा था वो सुप्रीम कोर्ट में आरोपों को दरअसल नहीं रखा जा पाया, आरोप साबित नहीं हुए और अदाणी को क्लीन चिट मिल गई थी। लेकिन इससे मार्केट को और अदाणी के शेयर्स को काफी नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया गया था।